साहित्य निधि में प्रस्तुत है मुशी प्रेम चंजी की लिखी हुई कहानी सदगती दुखी चमार द्वार पर जारू लगा रहा था और उसकी पत्नी जुरिया घर को गोबर से लीप रही थी दोनों अपने अपने काम से फुर्सत पा चुके तो चमारिन ने कहा तो जाके पंडित बाबा से कह आओ न ऐसा ना हो कही चले जाएं हाँ जाता हूँ लेकिन ये तो सोच बैठेंगे किस चीज पर कहीं से खटिया न मिल जाएगी ठकराने से मांग लाना दुखी बोला तू तो कभी-कभी ऐसी बात कह देती है कि देह जल जाती है ठकराने वाले मुझे खटिया देंगे आग तक तो घर से निकलती नहीं खटिया देंगे कैथाने में जाकर एक लोटा पानी मांगू तो ना मिले भला खटिया कौन देगा हमारे उपले सेठे भूसा लकडी थोड़े ही हैं कि जो चाहे उठा ले जाएं ला अपनी खटोली धोकर रख दे गर्मी के दिन तो हैं उनके आते आते सूख जाएगी जुरिया बोली वे हमारी खटोली पर बैठेंगे नहीं देखते नहीं कितने नेम धरम से रहते हैं दुखी ने जरा चिंते धोकर कहा हाँ ये बात तो है महुए के पत्ते तोड़कर एक पत्तल बना लूँ तो ठीक हो जाए पत्तल में बड़े बड़े आदमी खाते हैं वो पवित्तर है ला तो डंडा पत्ते तोड़ लूँ पत्तल मैं बना लूँगी तुम जाओ लेकिन हाँ उन्हें सीधा भी तो देना होगा अपनी थाली में रख दूँ दुखी बोला कहीं ऐसा गजब न करना नहीं तो सीधा भी जाए और थाली भी फूटे बाबा थाली उठा कर पटक देंगे उनको बड़ी जल्दी विरोध चड़ जाता है कि रोध में पंडिताइन तक को नहीं छोड़ते लड़के को ऐसा पीटा कि आज तक तूटा हाथ लिए फिरता है पत्तल में सीधा भी देना हाँ मुदा तू छूना मत जूरी बोली गोण की लड़की को लेकर साह की दुकान से सब चीज़े ले आना सीधा भर पूर हो सेर भर आटा, आधा सेर चावल, पाव भर दाल, आधा पाव घी, नोन, हल्दी और पत्तल में एक किनारे चाराने पैसे रख देना गोण की लड़की न मिले तो भुरजिन के हाथ पैर जोड़ कर ले जाना तू कुछ मत छूना, नहीं गजब हो जाएगा इन बातों की ताकीद करके दुखी ने लकड़ी उठाई और घास का एक बड़ा सा गठा लेकर पंडित जी से अर्ज करने चला खाली हाथ बाबा जी के सिवा में कैसे जाता? नजराने के लिए उसके पास घास के सिवाय और क्या था? उसे खाली हाथ देख कर तो बाबा दूर से ही दुदकार थे पंडित घासी राम ईश्वर के परम भक्त थे नीद खुलते ही ईशो पासन में लग जाते मुहा दोते आठ बचते तब असली पूजा शुरू होती जिसका पहला भाग भंग की तयारी थी उसके बाद आधा घंटे तक चंदन रगड़ते फिर आइने के सामने एक तिनके से माथे पर तिलक लगाते चंदन की दो रिखाओं के बीच में लाल रोडी की बिंदी होती थी फिर छाती पर वाहों पर चंदन की गोल-गोल मुद्रिकाएं बनाते फिर ठाकुर जी की मूरती निकाल कर उसे नहलाते चंदन लगाते फूल चड़ाते आरती करते घंटी बजाते दस बजते बजते वो पूजन से उठते और भंग चान कर बाहर आते तब तक दो-चार जजमान द्वार पर आ जाते इशो पासन का ततकाल फल मिल जाता वही उनकी खेती थी आज वो पूजन ग्रह से निकले तो देखा दुखी चमार घास का गठा लिये बैठा है दुखी उन्हें देखते उट खड़ा हुआ और उन्हें शाष्टांग डंदवट करके हात बांद कर खड़ा हो गया ये तेजस्वी मूर्ती देखकर उसका हिर्दे शद्धा से परिपून हो गया कितनी दिव्य मूर्ती थी छोटा सा गोल मटोल आदमी चिकना सिर, फूले गाल ब्रह्म तेज से प्रदीप्त आँखें रोरी और चंदन देवताओं की प्रतिभा प्रदान कर रही थी दुखी को देखकर श्रीमुक से बोले आज कैसे चला रहे दुखिया दुखी ने सिर जुका कर कहा बिटिया की सगाई कर रहा हूं महराज कुछ साइध सगुन बिचारना है कब मरजी होगी गासी बोले आज मुझे छुट्टी नहीं हाँ सांज तक आ जाऊंगा नहीं महराज जल्दी मरजी हो जाए सब सामान ठीक कर आया हूं यह घास कहां रग दूँ इस गाये के सामने डाल दे और जरा जारू लेके द्वार तो साफ कर दे यह बैठक भी कई दिनों से लीपी नहीं गई उसे भी गोबर से लीप दे तब तक मैं भोजन करनो फिर जरा आराम करके चलूँगा हाँ यह लकड़ी भी चीर देना खलिहान में चार खाची भूसा पड़ा है उसे भी उठालाना और भूसौली में रख देना दुखी फोरण हुक्म की तामील करने लगा द्वार पर ज़ाडू लगाई बैठक को गोबर से लीपा तब बारह बज गए पंडिजी भोजन करने चले गए दुखी ने सुबह से कुछ खाया नहीं था उसे भी जोर की भूग लगी पर वहाँ खाने को क्या धरा था घर यहां से मील भर था वहाँ खाने चला जाए तो पंडिजी बिगड़ जाए बेचारे ने भूग दबाई और लकड़ी फाड़ने लगा लकड़ी की मोटी सी गार थी जिस पर पहले कितने ही भक्तों ने अपना जोर आजमा लिया था वो उसी दम खम के साथ लोहे से लोहा लेने लिए तैयार थी दुखी गास चिल कर बाजार ले जाता था लकड़ी चीरने का उसे अभ्यास न था गास उसके खुरुपे के सामने सिर जुका देती थी यहां कस कस कर कुलहारी का भरपूर हाथ लगाता पर उस गाट पर निशान तक न पड़ता था कुलहारी उचट जाती पसीने में तर्था हाफता था ठक कर बैठ जाता था फिर उठता था हाथ उठाएना उठते थे पाओं काप रहे थे कमर न सीधी होती थी आखों तले अधेरा हो रहा था सिर में चक्कर आ रहे थे तितलियां उड़ रही थी फिर भी अपना काम किये जाता था अगर एक चिलम तंबाकू पीने को मिल जाती तो शायद कुछ ताकत आती उसने सोचा यहां चिलम और तंबाकू कहा मिलेगी ब्रामनों का पुरा है ब्रामन लोग हम नीच जातों की तरह तंबाकू थोड़े पीते हैं सैसा उसे याद आया कि गाओं में गोण भी रहता है उसके हां जरूर चिलम तंबाकू होगी तुरंत उसके घर दोड़ा खैर मेहनत सुफल होई उसने तंबाकू भी दी और चिलम भी थी पर वहां आग ना थी दुखी ने कहा आग की चिंता ना करो भाई मैं जाता हूँ पंडित जी के घर से आग मांग लूँगा वहां तो अभी रसोई बन रही थी ये कहता हुआ वो दोनों चीजने लेकर चला आया और पंडित जी के घर में बरोठे के द्वार पर खड़ा होकर बोला मालिक रच के आग मिल जाये तो चिलम पी ले पंडित जी भोजन कर रहे थे पंडिताई ने पूछा ये कौन आदमी आग मांग रहा है पंडित बोले अरे वही ससुरा दुखिया चमार है कहा है थोड़ा सा लकड़ी चीर दे आग तो है दे दो पंडिताई ने भमे चड़ा कर कहा तो में तो जैसे पोथी पत्रों के फेर में धरम करम किसी बात की सुधी नहीं रही चमार हो धोबी हो पासी हो मुँ उठाए घर में चलाए हिंदू का घर ना हुआ कोई सराय हुई कह तो दाड़ी जार से चला जाए नहीं तो इस लुआठे से मूझ रस दूँगी आग मागने चले है पंडित जी ने उन्हें समझा कर कहा भीतर आ गया तो क्या हुआ तुमारी कोई चीज तो नहीं चुई धरती पवित्र है जरासी आग दे क्यों नहीं देती काम तो हमारा ही कर रहा है कोई लुनिया यही लकड़ी फाड़ता तो कम से कम चार आने लेता पंडिताईन ने गरज कर कहा वो घर में आया क्यों पंडित ने हार कर कहा ससुरे का अभाग था और क्या पंडिताईन बोली अच्छा इस बक़त तो आग दिये देती हूं लेकिन फिर जो इस तरह घर में आयेगा तो उसका मुही जला दूँगी दुखी के कानों में इस बातों की भनक पड़ रही थी पच्ता रहा था नहाक आया सस तो कहती है पंडित के घर में चमार कैसे चला आए बड़े पवित्तर होते हैं ये लोग तभी तो संसार पूझता है तभी तो इतना इनका मान है भर चमार थोड़े ही हैं इसी गाउं में बुढ़ा हो गया मगर मुझे इतनी अकल भी ना आई इसलिए जब पंडिताईन आग लेकर निकली तो वो मानो स्वर्ग का वरदान पा गया दोनों हाथ जोड़कर जमीन पर माथा टेकता हुआ बूला पणाईन माता मुझे से भूल हुई कि घर में चला आया चमार की अकल ही तो ठहरी इतने मूरक ना होते तो लाद क्यों खाते पंडिताईन चिप्टे में पकड़कर आग लाई थी पांच हाथ की दूरी से घूंगट की आर से दुखी की तरफ आग फेकी आग की बड़ी सी चिंगारी दुखी के सिर पर पड़ गई जल्दी से पीछे हटकर सिर को जोटे देने लगा उसने मन में कहा ये एक पवित्तर ब्रामन के घर को अपवित्तर करने का फल है भगवान ने कितनी जल्दी फल दे दिया इसी से तो संसार पंडितों से ड़ता है और सबके रुपए मारे जाते हैं ब्रामन के रुपए भला कोई मार तो ले घर भर का सत्यानास हो जाए पाउं गलगल कर गिरने लगें बाहर आकर उसने चिलम पी और फिर कुलाड़ी लेकर जुट गया खट खट की आवाजें आने लगी उस पर आग पढ़ गई तो पंडिताईन को उस पर कुछ दया आ गई पंडित जी बोजन करके उठे तो बोली इस चमर्वाग को भी कुछ खाने को दे तो बेचारा कपसे काम कर रहा है भूखा होगा पंडित जी ने इस प्रस्ताओं को व्यवारिक छेतर से दूर समझ कर पूछा रोटियां हैं पंडिताईन बोली दो चार बच जाएंगी दो चार रोटियों में क्या होगा चमार है कम से कम सेर भर चड़ा जाएगा पंडिताईन कानों पर हाथ रख कर बोली अरे बाप रे सेर भर तो फिर रहने दो पंडित जी ने अब शेर बन कर कहा कुछ भूसी चोकर हो तो आटे में मिला कर दोठो लिठा सेख दो साले का पेट भर जाएगा पतली रोटियों से नीचों का पेट नहीं भरता इन्हें तो जुवार का लिठा चाहिए पंडिताईन ने कहा अब जाने भी दो दूप में कौन मरे दुखी ने चिलम पी कर फिर कुलाड़ी संभाली दम लेने से जरा हाथों में ताकत आ गई थी कोई आधा गंटे तक फिर कुलाड़ी चलाता रहा फिर बेदम होकर वही सिर पकड़ के बैट गया इतने में वही गोड़ा आ गया बोला क्यों जान देते हो बुड़े दादा दुखी ने कहा कैसी बात करते हो चिखुरी ब्रामन की रोटी हमको पचेगी पचने को पच जाएगी पहले मिले तो मूचों पर ताओ देकर भोजन किया और आराम से सोए तुम्हें लकड़ी फाड़ने का हुकम लगा दिया जमीदार भी कुछ खाने को देता है हाकिम भी बेगार लेता है तो थोड़ी बहुत मजूरी देता है यह उनसे भी बढ़ गए उस पर धर्मात्मा बनते हैं दुखी बोला धीरे धीरे बोलो भाई कहीं सुनने तो आफ़त आ जाए यह कहकर दुखी फिर संभल पड़ा और कुलहाडी की चोट मारने लगा चुकिरी को उस पर दया आई आकर कुलहाडी उसके हाँ से चीन ली और कोई आदा घंटे खूब कसकस कर कुलहाडी चलाई पर गांट में एक दरार भी न पड़ी तब उसने कुलहाडी फेक दी और यह कहकर चला गया तुमारे फाड़े या न फटेगी जान भले निकल जाए दुखी सोचने लगा बाबा ने ये गांट कहां रख छोड़ी थी कि फाड़े नहीं फटती कहीं दरार तक तो नहीं पड़ती मैं कब तक इसे चीरता रहूँगा अभी घर पर सो काम पड़े हैं कार परोजन का घर है एक नाएक चीज घटी ही रहती है पर इन्हें इसकी क्या चिंता चलूँ जब तक भूसा ही उठा लाँ कह दूँगा बाबा आज तो लकड़ी नहीं फटी कल आकर पाड़ दूँगा उसने जववा उठाया और भूसा ढोने लगा खलियान यहां से दो फरलांग से कम ना था अगर जववा खुब भर भर कर लाता तो काम जल्द खतम हो जाता फिर जववे को उठाता कौन अकेले भरा हुवा जववा उससे ना उठ सकता था इसलिए थोड़ा थोड़ा लाता था चार बजे कहीं भूसा खतम हुआ पंडित जी की नींद भी खुली मुवा धोया पान खाया और बाहर निकले देखा तो दुखी जववा सिर पर रखे सो रहा है जोर से बोले अरे दुखिया तू सो रहा है लकडी तो अभी जोंकीतियों पड़ी हुई है इतनी देर तू करता क्या रहा मुट़्ी पर भूसा ढोने में संजा कर दी उस पर सो रहा है उठा ले कुलहाडी और लकडी फार डाल तो उससे जरा सी लकडी नहीं फटती फिर साइद भी वैसी निकलेगी मुझे दोस मत देना इसी से कहा जाता है कि नीच के घर में खाने को हुआ और उसकी आख बदली दुखी ने फिर कुलहाडी उठाई जो बाते पहले से सोच रखी थी वो सब भूल गई पेट पीट से धसा जाता था आज सबेरे जलपान तक न किया था अव काशी न मिला उठना ही पहार मालूम होता था जी डूबा जाता था पर दिल को समझा कर उठा पंडित हैं कहीं साइट ठीक न बिचाने तो फिर सत्यानासी हो जाए जब ही तो संसार में इतना मान है साइट ही का तो सब खेल है जिसे चाहें बिगार दें पंडित जी गांट के पास आकर खड़े हो गए और बढ़ावा देने लगे हाँ मार कसके और मार कसके मार अवे जोर से मार तेरे हाथ में तो जैसे दम ही नहीं है लगा कसके खड़ा सोचने क्या लगता है हाँ बस फटा ही चाहेती है दे उसी दरार में दुखी अपने होश मिना था ना जाने कौन सी गुप्त शक्त उसके हाथों को चला रही थी वो थकान, भूक, कमजोरी, सम्मानो भाग गई उसे अपने बाहूबल पर सुएम आश्चर हो रहा था एक एक चोट बजर की तरह पड़ती थी आधा घंटे तक वो उसी उनमात की दशा में हाथ चलाता रहा यहां तक की लकडी बीच से फट गई और दुखी की हाथ से कुलहारी छूट कर गिर पड़ी इसके साथ वो भी चकर खाकर गिर पड़ा भूका, प्यासा, ठका हुआ शरीर जवाब दे गिया पंडित जी ने पुकारा उठके दो-चार हाथ और लगा दे पतली-पतली चैलियां हो जाएं दुखी ना उठा पंडित जी ने अब उसे दिख करना उचितना समझा भीतर जाकर बूटी छानी शौच गए, इस्नान किया और पंडिताई बाना पहन कर बहार निकले दुखी अभी तक महीं पड़ा हुआ था जोड से पुकारा अरे क्या पड़े ही रहोगे दुखी चलो तुमारे घर चल रहा हूँ सब सामान ठीक ठीक है न दुखी फिर भी न उठा अब पंडित जी को कुशंका हुई पास जाकर देखा तो दुखी अकड़ा हुआ पड़ा था बद हवास होकर भागे और पंडिताईन से बोले दुखिया तो जैसे मर गया पंडिताईन हगबका कर बोली वो तो भी लकड़ी चीर रहा था ना हाँ लकड़ी चीरते चीरते मर गया अब क्या होगा पंडिताईन ने शान्त होकर कहा होगा क्या चमरोने में कहला भेजो मुर्दा उठा ले जाएं एक शन में गाउं भर में खबर हो गई पूरे में ब्राम्बन की ही बस्ती थी केवल एक घर गोंड का था लोगों ने इधर का रास्ता छोड़ दिया कुए का रास्ता उधरी से था पानी कैसे भरा जाए चमार की लाश के पास से होकर पानी भरने कौन जाए एक बुड़िया ने पंडित जी से कहा अब मुर्दा फिकवाते क्यों नहीं कोई गाउं में पानी पीएगा या नहीं इधर गोंड ने चमरोने में जाकर सबसे कह दिया खबरदार मुर्दा उठाने मत जाना अभी पुलिस की तहकी कात होगी दिल लगी है कि एक गरीब की जान ले ली पंडिजी होंगे तो अपने घर के होंगे लाश उठाओगे तो तुम भी पकड़ जाओगे इसके बाद ही पंडिजी पहुँचे पर चमरोने का कोई आदमी लाश उठालाने को तयार नहीं हुआ हाँ दुखी की इस्तरी और कन्या दोनों हाए हाए करती महाँ चली और पंडिजी के द्वार पर आकर सिर्थ पीट पीट कर रोने लगी उनके साथ दस पाँच और चमारे ने थी कोई रोती थी कोई समझाती थी पर चमार एक भी न था पंडिजी ने चमारों को बहुत धमकाया समझाया मिन्नत की पर चमारों के दिल पर पुलिस का रौप चाया हुआ था एक भी न मिन का आखर निराश होकर लोटाए आदी रात तक रोड़ना पीटना जारी रहा देवताओं का सोना मुश्किल हो गया पर लाश उठाने कोई चमार ना आया और ब्रामन चमार की लाश कैसे उठाते भला ऐसा किसी शास्तर पुरान में लिखा है कहीं कोई दिखा दे पंडिताईन ने जुझला कर कहा इन डाइनों ने तो खोपड़ी चाट डाली सभों का गला भी निपकता पंडित ने कहा रोने दो चुड़ैलों को कब तक रोएंगी जीता था तो कोई बात ना पूचता था मर गया तो कोलाहल मचाने के लिए सब की सब आ पहुची चमार का रोना मनहूस होता है पंडिताईन बोली हाँ बहुत मनहूस अभी से दुरगंद उठने लगी चमार था ससुरा की नहीं साद असाद किसी का विचार है इन सबों को इन सबों को घिन भी नहीं लगती पंडिताईन ने कहा घ्रष्ट है सब पंडित जी बोले रात तो किसी तरह कटी मगर सबेरी भी कोई चमार ना आया चमारे ने भी रोपीट कर चली गई दुरगंद कुछ-कुछ फैलने लगी पंडित जी ने एक रसी निकाली उसका फंडा बनाकर मुर्दे के पैर में डाला और फंडे को खीच कर कस दिया अभी कुछ-कुछ नजलका था पंडित जी ने रसी पकड़ कर लाश को घसीटना शुरू किया और गाउं के बाहर घसीट ले गए वहाँ से आकर तुरंत इस्नान किया दुरगा पाट पढ़ा और घर में गंगा चलचड़का उधर दुखी की लाश को खेत में गीदर और गिद्ध कुत्ते और कववे नोच रहे थे यही जीवन पर्यंत की भक्ती सेवा और निष्ठा का पुरसकार था अभी आप सुन रहे थे मुन्शी प्रेम चंजी की लिखी हुई कहानी सदगती